संगीत में भी तो यही हम घूम फिर के जो हमने आठ मात्राइं बोली और आके यहां हम आए एक पर आए फिर हम घूमेंगे और फिर एक पर आएंगे इसको यूं कहलीजी है सम हमारा घर होता है घर हम पूरी सवेरे निकलते हैं इधर जाते हैं उदर जाते हैं काम करते हैं आपको भुला दे मुझे को मेरा सैयोणी मोह मुझे तोरी मौया में सैयोणी जैसा कि हम जानते हैं लए का अगर ट्रांसलेशन करूं इंग्लिश में तो वह बनता है टेंपो tempo याणि एक timing में चलना यानि एक स्पीड है ना हैँ एक स्पीड में चलना एक दो तीन चार अब जनगण मन है जनगण मन अधि इसी स्पीड में करेंगे तो ये इसका टामिंग जल्दी खळाएगगously बावन सेकंड में नहीं आएगा और जाना गाना माना इस स्पीड में किया तो ये बावन से जादा हो जाएगा लेकिन इसकी एक निश्चित लए अगर 60 की गती में 60 BPM अगर इसका टेंपो लें या 120 BPM जो उसका डबल होता है वो करें तो ये बावन सेकंड में exact खत्म होगा यही गीत आपका ठीक है तो इस तरह से संगीत में लए की इतनी importance है उसी तरह से सम की importance होती है सम को समझिए एक गती को समझिए जो होती है ठाह लए जिसको एक गुना कहते हैं एक गुने से ही बाकिस सारी लए बनती है जिसे दो गुना तीन गुना चार गुना ये जितने भ मात्रा मात्रा यानि यूनिट एक पॉइंट है ना एक चीज एक इकाई उसके और दूसरे के बीच की जो समय अवधी है समय अंतराल है ताइम डिफिरेंज है टाइम पीरियड है उसे ले कहते हैं यानि एक दो तीन चार इसके बीच का एक टाइम था एक लेक्छ等 भी तीम ती तीन, चार, तो क्या हुआ हमारा timing बढ़ गया, लए जो है कम हो गई, है ना, timing तो बढ़ा दिया हमने, लेकिन लए जो हमारी है वो कम हो गई, speed कम हो गई, ठीक है तो ये लए की परिवाशा है, speed की परिवाशा अब लए को अध्यात्म से जोड़िए, spiritualism से जोड़िए, तो लए शब्द किस शब्द से निकलता है law, law कहते है flame को, आपने देखियोंगी दीपक, दिये की संधर्ब में अगर बात करें तो कहते हैं, दीपक की law होती है, है ना, और यही होता है कि यार, उमीद की law जली रहनी चाहिए, एक मात्रा से दूसरे मात्रा के बीच का समय अंतराल समय अवधी, time, period, gap, विश्रांती यह मैं synonyms बोल रहा हूं, है ना, उसी चीज के, कि वो gap कहलो, उसे time period कहलो, समय अवधी कहलो समय अंतराल कहलो, है ना, लए कहते हैं, उसी time को, अब उस time को अगर आप बढ़ा देते हैं, उसे stretch कीजिए, खींचिए, तो क्या होगा, लए कम हो जाएगी, लेकिन वो time difference आप कम कर दीजिए, करीब लिया ये दोनों को, तो क्या होगा, लए बढ़ जाएगी, चीक है, इसको कुछ यूँ कहते हैं, अभी मैं इसको literature से अगर जोड़ू और रिष्टों से अगर जोड़ू ना, तो कुछ यूँ होता ना, लोग कहते हैं ना, कि गाहे गाहे की मुलाकात ही अच्छी है, अमीर, कद्र खो देता है रोज का आना जाना, कि गाहे गाहे यानि कभी कभार की मुलाकात ही अच्छी होती है, कभी कभार मिला करो, तो बना रहेगा, जो रिष्टा है, रोज रोज मिलोगे, तो कद्र चली जाएगी, आपके importance जो है, वो खो दी जाएगी, है ना, अमीर मीनाई का शेर है, ये गाहे गाहे की मुलाकात ही, अच्छी है अमीर, कद्र हो देता है, रोज का आना जाना, ये वही concept है, जो मैंने अभी लए में आपको बोला, कि लए में दो मात्राओं को जितना करीब रखोगे, लए बढ़ जाएगी, है ना, यानि चीज जल्दी खत्म होगी, और जितना दूर रखोगे दोनों मात्राओं को लए, कम होगी, यानि लंबा चलेगा, ये concept मैंने भी अभी अभी आपके सामने बोला, और मुझे क्लिक करा, कि हाँ ये concept देखी रिष्टों से कैसे जोड़ता है, क्योंकि मैंने बोला, मेरा जब पाटाने से काने का वो analogy है, ठीक है, तो analogy पैदा होती है, उसी समय बनती है, ठीक है, तो इस चीज को समझे, ऐसे ही लए समझनी होगी हमें, सिर्फ किताबी भाषा में समझोगे, तो क्या होता है, सिर्फ एक्जाम के लिए याद हो जाती है, वरना चीज़ें समझ नहीं आती है, कई बार होता है यह लाइफ में, कि आपको वो चीज़ें समझ बाद में ही आती है, शुरुआत में पढ़ तो लेते हो, चीक है, तो बनाए रखो, दूरी बनाए रखो, तो अपने आप जो है वो लंबा चलेगा, इंपोर्टेंस जो है वो उसकी आपकी बनी रहेगी, वरना जिस तरह से मात्राओं को जितना करीब लाओगे, उतना जल्दी खत्म हो जाएगा, जैसे कि मैंने बोला, जनगन मन को, इस ले में इतनी करीबी शब्दों की अगर पढ़ने लग गए, तो वो यह खत्म हो जागा 30 सेकिंड में, लेकिन यही आपने जनगन मान अधि, इस स्पीड में बोला, इतनी दूरी में बोला शब्दों को, तो क्या होगा, ले, बढ़ जाएगी, वो आपका एक मिनिट तक भी एक्स्टेंड हो सकता है, वही गीत, ठीक है, वही यह सीक्रेट है, मैं आपको आज लव गुरू बनके एक अच्छी बात बता के जा रहा हूँ, ठीक है, अब यह रिष्टों में आप अगर अपना हैं, तो अपनी उपर है, हर रिष्टे में आता है, इस अनी के सिर्फ आप एक किसी रोमैंटिक रिलेशन में डाल रहा हैं इस चीज़ को, तो रिष्टों की बात है, तो वो होने चाहिए, चीक है, संगीत में भी सम किसे कहते हैं, सम शब्द आप सभी लोगों ने सुना होगा, और सम का मतलब होता है समान, एक जैसा, कहते हैं न सम्तल है, या कहते हैं सामन जस्य, सम या जिसको अंग्रेजी में सम कहेंगे, तो उसका मतलब हो जाएगा, टोटल, है ना, एक जैसा, समान होना, एक हो जाना, यही टोटल भी है, टोटल मतलब भी एक होना होता है, जुड़ना हो, जो इंग्लिश वाला सम है, वो भी यही है, हर ताल में एक सम होता है, यानि पहली मात्रा आती है, जहांसे वो गीत शुरू हो न हो, लेकिन उस पर ही खत्म होता है, कोई भी गीत की शुरुआत सम नहीं होगी, लेकिन end सम ही होगा, सम से पहले से भी शुरू हो सकता है, जैसे कि हम गाते हैं, तो पिया पे इसका सम है, ठीक है, सीधा सम आता है इसका, है ना वहां से शुरू होती है रिदम जब भी रिदम शुरू होगी तो वो रिदम हमारी सम से शुरू होगी उससे पहले हम गा रहे होते हैं ठीक है सम तक हमें पहुँचना होता है अब मैं क्योंकि हमेशा से मैंने बोला है कि साहित्य संगीत और अध्यात्म जुड़ा हुआ है तो सम तक पहुंचना है तो आप समझ जाएए मैं किस सम की बात कर रहा हूँगा अध्यात्म के तौर पर स्पिरिचुलिजम के तौर पर कि कहां हमें पहुंचना होता है किस से हमें समान होना होता है कहां हमारा एकाकार होना होता है संगीत में भी तो यही हम घूम फिर के जो हमने आठ मात्राइं बोली और आके यहां हम आए एक पर आए फिर हम घूमेंगे और फिर एक पर आएंगे इसको यूँ कह लीजिए सम हमारा घर होता है घर हम पूरी सवेरे निकलते हैं इधर जाते हैं उदर जाते हैं काम करते हैं मोजोडाते हैं, थोड़ी सी मेनत करते हैं, थोड़ी मार खालेते हैं, किसी को मार के आ जाते हैं, फिर आ जाते हैं, और फिर कहां आते हैं, घर पे, तो सम पे लोटते हैं हम वापिस, और फिर अगले सवेरे निकल जाते हैं, और फिर आते हैं, घर पे, जिसको कहते हैं, लोट हर थोड़ी देर में सम आएगा अब वो दिखाया कितना सम है वो बात अलग है पर हर थोड़ी देर में एक सम आता है जिस प्रकार से घड़ी चलती है घड़ी हमारी चलती है बारा से शुरू होता है कांटा और घूम के फिर बारा पे आता है फिर चालू हो जाता है और फिर बारा पे आता है वो रुपता नहीं है वो बारा से बारा का जो चक्र है वो चलता है एक से साट का जो सेकेंड चक्र है वो चलता है उसी तरह से जो ताल है हमारी उसमें भी सम शुरुवात है सम ही अंत है ये इंफिनिटी बनती है सम से ही शुरुवात है सम से ही अंत है जिसको हम अध्यात्म में यही कहते हैं कि इश्वर से हम निकले हैं और इश्वर में हम विलीन हो जाते हैं वहीं मिल जाते हैं एका कार हो जाता है हमारा और यही हमारी दुनियावी भाशा में भी हम इश्क को भी इसी तरह से जानते हैं तू मैं मैं तू एक ही हो जाएं उसे असल इश्क कहते हैं है ना वननेस वननेस का जहां फील है भाव है वहां इश्क है है ना वह वाली बात है कि ये मौजिजा भी महबत कभी दिखाए मुझे ये मौजिजा मौजिजा यानि चमतकार ये मौजिजा भी महबत कभी दिखाए म इस तरह की मुहबबत अगर मुझे देखने को मिले, ऐसा इश्क, ऐसा प्यार मुझे अगर किसी से हो, और किसी को मुझे से हो, कि जहां सिर्फ जिस्म नहीं, दिल, जहन जो हैं वो जुड़ जाएं एक तरह से, कि वो और मैं एक हो जाएं, ठीक है, खेर यही चीज संगीत में मैं भी जुरूरती, इसलिए मैं आपको उसका भी एक्जामपल दे रहा हूं, ऐसा नहीं कि मैं डाइवर्ट हो रहा हूं, डाइवर्ट अपन होते नहीं है, वहीं पर आते हैं, लेकिन थोड़ा सा जो डीटूर लेना ज़रूरी होता है, क्योंकि एक्जामपल से भी, अगर तो आप मेरी वाली को समझ पाओगे, हैगी नहीं, अगर मैंने डारेक किताब से पढ़के बोल दिया, तो किताब में तो फिर आप भी पढ़ सकते हो, किताब आपके पास भी अविलेबल हो जाएगी संगीत की, लेकिन उसी को पढ़के समझ आ रहा होता, तो मेरे पास आते एक्जामपल्स दूँ, है ना, सम पर आजाना यानि घूम फिर के वहीं आना है, जैसे कि हमारा जनगन मन है, वो शुरू ही सम से होता है, जनगन मन अधिनायक जाया है, मेरे वजन पर फोकस कीजिएगा, मैं कहां कहां वजन देता हूं, उसी तरह से आपको वजन पहचान आ यह चीज आपने महसूस करी होगी, कि बीच शब्द में भी समा जाता है, बीच में भी रिदम पैदा हो जाती है, जनगन मन अधिनायक जया है, भारत भाग्यविदाता, वी सशब्द शुरू हो रहा था, लेकिन सम मेरा धा पर आया, तो यह कहरवा चल रही है, कहरवा आठ मातरा की रिदम साइकल होती है, एक, दो, थीन, चार, पाँच, चे, सा, ताथ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, चे, सा, ताथ, ठीक है, इस तरह से तालें जो हैं गीत में बज़ती है, अब ताल शब्द का ओरत, मैं पहले भी बता चुका हूँ, ताल शब्द हमारे तॉल से निकला है जिस परकार से तराजू होता है तराजू क्या करता है तौलने का काम यहां वजन रखोगे यहां अपना सामान रखोगे तौल होगे भाईया कितने किलो आलू हो गई कितने किलो भिंडी हो गई यही काम करेगा आटा तौलते हैं तो भाईया इतना किलो आटा हो ग यहां ऐसा नहीं कि इसका जो मीटर है वो 6 का हो जाए 3 का हो जाए या 5 का हो जाए और यहां 8 चल रही होगी यह नहीं होगा एक फर आना सम पर आना घूम फरके जरूरी है सम की पहचान जरूरी है और सम ही wakt है जिसको भगवत गीता में, श्रीमत भगवत गीता में श्री कृष्न कहते हैं, कि समय में मैं वर्तमान हूँ आप सभी लोग परिचेत होंगे इस चीज से कि उन्होंने जब अर्जुन को समझाया है कि मैं कौन हूँ, अपना विराट रूप दारण करके, तो उन्होंने बताया है कि परवतों में मैं कैलाश हूँ और पेड में मैं बरगद हूँ, ऐसे कुछ examples दिया हूँ, उसमें उन्होंने example दिया है कि समय में मैं वर्तमान हूँ वर्तमान यानी present, present time है, सबस्सी बात है, यही present आपका past पास्ट बनता है यही प्रेजंट आपका फ्यूचर बनता है अभी जो मैं डिसकेशन कर रहा था वह अपना प्रेजंट इता लेकिन अब वह पास्ट बन चुका है दो मिनिट पहले की बात हो चुकी है और जिन लोगों और यही फ्यूचर बनेगा आपका आगे यही पास्ट बनता है तो वह एक पॉइंट होता है लाइन पर आप एक ड्रॉ कर दीजिए कहीं भी वही आपका पास्ट बनने वाला है वही प्रेजंट और वही वर्तमान आपका सम है कि सरकल बनता है वही लूप बनता है इंफिनिटी बनती है वहीं से शुरू होता है वहीं पर खत्म होता है उसी तरह से सम से ही शुरू है सम पर ही एंड है तो सम को समझ लेना सबसे जादा जरूरी है